तो मेरे प्यारे दोस्तों One Day One Chapter की सीरीज में जो हम चैप्टर करने वाले हैं उसका नाम है Principles of Inheritance and Variation पैन की मोटाई थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं अब देखो सबसे पहले हम क्या है थोड़े से साइंटिस्ट के नाम देख लेते हैं एक आप दो है इसमें क्या है NCIT से बाहर का भी मैंने बताया है पर important है इसलिए बताया है जैसे कि सबसे पहले हम देखते हैं Father of Genetics को है? Mendel है सबको पता है Father of Experimental Genetics को है? Morgan है अब Morgan का जिकर क्या है अपनी NCIT में अच्छा खासा किया हुआ है तो इसलिए अपने को पता होना चाहिए Father of Experimental Genetics को है? Morgan है and Father of Modern Genetics को है? Batson है अब देखो यहाँ पे Batson का नाम इसलिए important हो जाता है कि जो Genetics टर्म थी ना Genetics जो टर्म है वो किसने दी है? Batson नहीं दी है इसलिए इनका नाम बहुत महत पूरण हो जाता है अब Next Genetics जो वर्ड है इसकी Definition क्या होती है? तो Genetics का मतलब है Study of Heredity and Variation अब आपको पूछना चाहिए कि Heredity क्या होती है? Variation क्या होती है? variation तो नाम से ही cover हो रहा है, variation मतलब variation आ रही है मतलब आगे से आगे से आगे मानलो, कोई दादा दीजे, उनका बेटा जो आया वो उनसे थोड़ा अलग आया और उनका बच्चा जो आया वो उनसे अलग होगा, height में अलग हो सकता है, color में अलग हो सकता है बहुत सारी चीजों में अलग हो सकता है, तो यह है variation next, heredity क्या होती है, heredity होती है, खांदानी, खांदानी का तो मतलब मेरे ख्यालते सभी यहाँ पर समझते हैं अब फिर से पूरे chapter के scientist हमने क्या है, यहाँ पे एक जगा पे निकाल दिये हैं जैसे कि father of genetics हम already देख चुके हैं, कौन है, अपने मेंडल अंकल है, और पुनिट स्क्वेर किस ने दिया था, तो यह नाम में यार है RC पुनिट, और क्रोमोजोमल theory of inheritance किस ने दिती, सक्टन एंड बोबरी ने, और क्या है मेंडल के काम को re-discover किस ने किया था, डी वराइज, शे मार्क याट से मार्क कुछ भी बोलो, वैसे T हना silent ही होता है, हना पर हना अंगरेजी है तो कुछ भी बोलो, वस नाम याद रखना है आपको, next है corrence, ठीक है, यह तीन scientist ने मेंडल के काम की re-discovery की थी, next है linkage, जो term है, वो किस ने दिती, देखो, linkage का नाम आते ही, आपके दिमाग में एक scientist भागा भागा आना चाहिए, जो की है, Thomas Hunt Morgan, T.H. Morgan, ठीक है, और X body किस ने दीती, hanking ने, देखो, इसका ऐसे याद रख ले न, X को अगर, X ऐसे बनता है न, तो X को अगर ये, इसको सीधा डंडा बना दो, तो एक K बन जाएगा, K, यानि ये hanking बन जाएग next है, allele किसको बोलते है, alternative form of gene को हम क्या बोलते है, allele बोलते है, देखो, for example, for example, height है, हना, height एक character है, अब height के लिए जो gene है, हना, height के लिए जो gene है, या फिर allele है, यहाँ पर allele की बात कर रहे हैं, ठीक है, क्या है, देखो, वो dominant भी हो सकता है, और वो recessive भी हो सकता है, तो यह ही बात कर रहे हैं, कि यही क्या है, यही क्या है, gene की alternative form है, कि वो dominant भी हो सकता है, recessive भी हो सकता है, और यही को हम क्या बोलते हैं, allele बोलते हैं, next है, phenotype क्या होता है, देखो, phenotype मतलब जो बाहर से अपने को दिखता है, बाहर से अपने को जैसा दिखता है, external appearance, और genotype क्या होत काला है हाइट में कितना इस तरीके की चीज़े ठीक है नेक्स्ट है वही हेरिडेटी वेरियेशन की हम बात कर चुके हैं हेरिडेटी यानि ट्रांस्मीशन ओफ करेक्टर यानि वही खांदानी कोई चीज चल दे वेरियेशन तो आपको पता यह डिफरेंस आ जाएगा ना जै किये थे और किस पे किये थे मटर के उपर किये थे ना मटर के पी प्लांट के उपर किये थे और उनने करेक्टर कौन से कौन से लिये थे करेक्टर कौन से कौन से लिये थे स्टेम हाइट फ्लावर कलर फ्लावर पोजिशन पोड शेप पोड कलर सीड शेप सीड कलर अब इनक पुँए इसे और क्या रेक्टर है उसका रीजन क्या था था कि वो एक टाइम पे एक से दो करेक्टर की study करता था और क्या है statistical record मतलब क्या है देखो जैसे हम biology पढ़ते हैं यहाँ पे तो बहुत सारी theory लिखी हुई है पर mendel है ना mendel ऐसे theoretical काम नहीं करता था वो mathematical काम करता था ना बहुत सारा mathematics mathematics statistics इसकी study करता था तो इसलिए क्या है उसका experiment अ मतर का पोधा select उसने किया यह उसकी success में क्या है बहुत इजाफा कर देता है क्यों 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 कि मतर के plant की यहाँ खास बात क्या है कि वह self pollination करता है मतलब हम selfing कर पाएंगे और क्या उसमें multiple traits हैं मतलब एक टाइम पे हम बहुत सारे character की study कर सकते हैं और क्या short life cycle है मतलब क्य है देखो मानलो मानलो आपको एक्सपेरिमेंट कर रहो हना आपने क्या कर दी ए और बी के बीच में breeding करा दी अब इस breeding का result मानलो दो साल बात आएगा तो आप दो साल तक बैठे रहोगे हना और मानलो वह fail होगे आपका experiment तो आपको दुबारा breeding करा होगे दो साल फिर बैठे रहोगे तो क्या है life cycle जो short होनी चाहिए मानलो मानलो आपने experiment कराया A और B की हना आपने breeding करा दी और एक महीने में ही इनका result आगया ठीक है तो आप एक साल में 12 experiment कर सकते हो अगर एक साल में result आएगा तो आप एक साल में एक ही experiment कर पाऊगे तो यही reason है ठीक है next क्या है next क्या ह कि हना देखो मेंडल के यहाँ पर total तीन लोज अपने को पढ़ने है पहले हम दो कठे पढ़ेंगे और एक बात में पढ़ेंगे दो कठे कोंसे पढ़ेंगे law of dominance and law of segregation dominance में क्या होता है simple सा है मानलो यह है ठीक है अब इसमें से अपने को पता ही है कि यह वाला क्या है dominant allele है य उसी का result क्या है शो होता है वो ही तो अपने आपको क्या करता है एक्सप्रेस करता है तो यहीं बोलता है law of dominance segregation वाला तो कुछ नहीं है segregation वाला तो simply अपने को cell division में भी समझ में आता है segregation क्या है cell division में भी समझ में आता है it states that allele do not show any blending and that both the characters are recovered as such in F2 generation मतलब क्या है blending नहीं होती है अलग-अलग हो जाते है इसकी बहुत ही इसकी न यह ऐसा लो है ऐसा याद रखना आपसे पूछ लिया जाए कि मैंडल का ऐसा लो बताओ जिसमें exception होने का chance नहीं होता है या बहुत ही कम होता है तो वह है law of segregation अब next हम देखने वाले हैं law of dominance की exception क्या होती है इन complete dominance and co dominance इसमें क्या क्या होता है drivers incomplete in complete यानि complete तरीके से donate नहीं कर पाया क्या नईn अलीह नहीं कर पाया गर अगर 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 dominant कलर है अगर मतलब क्या है अगर अगर डोमिनग अलीछ आ गया तो वह अठर आपने दिखो अगर यह प्रोजेनी में अपने पास अगर dominant allele present है तो red color इसका होना चाहिए था ना यहाँ पे क्या है इसका color कैसा होना चाहिए था रेड होना चाहिए था क्योंकि यह dominant allele present है तो इसमें incomplete Efendimiz में क्या होता है कि जो dominant allele है वो अपने आपको completely टीटली डोमिनेट नहीं कर पाता है तो result अपने को देखो यहाँ पे red था यहाँ पे white था और अपने को प्रोजैनी में ना तो red दिखाए दिया, ना ही white दिखाए दिया, क्या दिखाए दिया है, pink दिखाए दिया है मतलब बिल्कुल ही अलग आ गया है, बिल्कुल ही अलग color अब यहां पे कोड़ में कि दूर कर पाएगा नहीं प Whereas पूरे तरीक़े सी डूमिनेट कर लिया अधा अधा दोनों ने हाफ-हाफ कर लिया आधा इसने dominant आधा इसनल लोग को मतलब दोनों साथ में आ चुके हैं अब इसके example देखे ते इन complete dominance के example है Mirabilis jalapa यानि 4 o clock plant, enterinum magus यानि snapdragon co dominance के example है AB blood group हना किसी का blood group है क्या है AB है मतलब AB dominant आधा कर चुका है और BB कर चुका है नेक्स्ट हम multiple allele की बात कर रहें देखो normal condition में क्या होता है एक जिनकी alternative copy हमने बात की थी हना तो दो ही तो copy होती है इस तरीक से या फिर हम बात कर लें इस तरीक से ठीक है बट अगर अगर दो से जादा copy हो जाएं ठीक है more than two alternative हना क्या है दो से जादा copy हो जाएं तो उसी को तो बोलेंगे multiple multiple क्या है multiple क्या है ना बहुत सारे हना और allele हना जैसे कि हम ABO blood group में देखने को मिलता है कि ये भी हो सकता है हना प्लियोट्रोपिक जीन बोल देते हैं प्लियोट्रोपिक तो polygenic inheritance का ठीक opposite कर दो तो प्लियोट्रोपिक जीन बन जाता है कि एक जीन है और एक से जादा character है और यहां पर जादा gene है और एक ही character है sex determination यहां पर तीन टाइप से अपने को पढ़नी है हना एक ये वाली एक ये वाली एक ये वाली हना ये वाली तो अपने humans में present होती है और यहां पर homozygous male है और अपने अंदर क्या होता है homozygous female होती है और क्या है heterozygous क्या है यहां पर female है example की बात करें तो x x x y में humans आ जाएंगे और x o वाले में grass ओपर यानि insect वो सब आ जाएंगे अपने और z w वाले system में अपने birds आ जाएंगे अब यह honey bee की बात करें तो देखो simple सा flow पकड़ना देखो ovum था female ovum था ovum कैसा होता है heploid होता है अब देखो ovum के साथ दो possibility बन सकती है या तो क्या है fertilization जो है वो नहीं होगी या fertilization हो जाएगी अब fertilization नहीं हुई है मतलब ovum को male gamete नहीं मिला fertilization हो गई है मतलब male gamete जो है वो मिल गया है अब अगर male gamete ना मिले यानि fertilization अगर ना हो तो क्या बन जाता है पार्थेनो जनेसिस मतलब बिना fertilization हाना यह word ही क्या है बिना fertilization के क्या बन जाएगा drone बन जाएगा drone बोल लो या फ mysterious ही नहीं हुई है तो ये हेपलोइड से servir ही मन चुका है और और ये क्या है dron जू है अपना अपर मेल है तो ये मेल गमीट बनाएगा यानी ये फरटाइल होगा अब अगर जाती है तो जाहिर सी वात है हो जाती है तो यहाँ पर sperm आया होगा ना ये male gamit आया होगा नहीं यहां पे तो यегom attack ये कंगे तो यह known स्टेराइल होती है मतलब इसका काम बच्चे पैदा करना तो नहीं है यह सिर्फ काम करेगी हाना फूलों पर जाएगी और उनका रस चूज के हाना अपने छत्ते तक आएगी और क्विन रानी है इसका काम अराम से बैठे बैठे इसका एक ही काम है ओवम को प्रोड्यूस करना और ये ओवम फिर कहां चला जाएगा ये ओवम फिर ये आजाएगा और सेम साइकल चलती रहेगी और ये मेल गमीट कहां आ रहा था ये अपना मेल गमीट आ रहा था ये सारी हना क्या है यहाँ पे क्लियर है कि कौन डिप्लोइड है कौन है प्लोइड है कौन स्टेराइल है नेक्स्ट हम लिंकेज की बात करें तो लिंकेज का नाम आते ही दो चीज़े अपने माइंड में आनी चाहिए Morgan and Drosophila Morgan ने discovery की थी किसके अंदर Drosophila के अंदर discovery की थी यह क्या है physical association of gene देखो नॉर्मली होना क्या चाहिए अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ law of independent assortment law of independent assortment देखो होना क्या चाहिए simple सी बाते समझो यह है मालो यह die hybrid app ने पास अगर इसमें independent assortment होती है तो कितने type के gamit बन सकते है तो 4 type के gamit बन सकते है कि सारे क्या है separate हो जाएंगे सारे क्या है separate हो जाएंगे बट अगर यहाँ linkage present है तो linkage में क्या होगा linkage नाम से पता रहा है link हो चुके है तो separation में दिक्कत आएगी separate वो नहीं हो पाएंगे तो जो gamit है वो कम बनेंगे तो एक simple सा example बतातो आपको एक rough example माल लो यह एक circle है यह दूसरा circle है circle बोल लो याँ बोल बोल लो या कुछ भी बोल लो ठीक है और माल लो यह ऐसे जुडे हुए है ऐसे जुडे हुए। और इसमें क्या है linkage जो है वो प्रेजेंट नहीं है और मैं आपको बोल दूँ इसको तोड दिजे तो आप यहां से तोड़ दोगे हैं आपस में ऐसे जुड़े हुए हैं अब यहां पर मालो मैं बोल दूँ यहां पर linkage present है यहां पर linkage present है linkage present है मतलब क्या है यहां से यह bond नहीं तूट पाएगा यहां से नहीं तूट पाएगा यह सिर्फ यहां बन रहे हैं और जहाँ पे linkage present है वहाँ पे सिर्फ दो type के बने तो यही है gamete वाली formation कि जहाँ पे linkage नहीं होगी वहाँ पे gamete भी जादा बन रहे हैं और gamete जादा बन रहे हैं तो variation के chance जादा है अब यहाँ पे आपने gamete का number ही कम कर दिया तो जाहिर सी बात है आपके variation के chance भी कम हो पाएंगे अब देखो linkage क्या होती है देखो linkage क्या होती है जितनी जादा crossing over होगी ना crossing over जितनी जादा होगी linkage उतनी कम होती है linkage उतनी कम होती है और जितना जादा jeans के बीच में देखो simple सी बात है ये जीन्स हैं ये इतने पास हैं और कुछ 2 जीन्स ये हैं इतनी दूर हैं अब ये पास में हैं तो इनके LINकेज होने के Chance भी जाता हैं ये दूर हैं तो LINकेज होने के यानि इनके जुड़ने के 뭔 कम है तो जितना जाधा Don't होगा linkage का उतना chance क्या है कम है और crossing over जितनी जादा है उतना भी linkage का chance क्या होता है कम होता है अब linkage group आप से कोई पूछ ले linkage group आप से कोई पूछ ले मान लो 2n is equal to 20 है तो इसमें linkage group आप से कोई पूछ ले तो simple n निकालना है आपको simple n निकालना है n कितना आजाएगा इसमें 10 आजाएगा तो linkage group आपसे पूछ ले आपको सिर्फ n निकालना है बात खतम है example of हना क्या है x linkage की बात कर रहे हैं हना sex linkage जो hemophilia में होती है color blindness में होती है eye color inner drosophila में होती है ये कुछ formula है ये कुछ formula है जो आपके काम आ सकते हैं है यहां पर heterozygous pair heterozygous pair कैसे होता है यह है heterozygous pair इस तरीके से अब number of हना क्या है आपको phenotypes count करना हो कि कितने बन सकते हैं तो जितने heterozygous pair है मान लों लों लो देखो, एक condition ये है, एक condition है ये, तो इसमें heterozygous है ना, इसको और कर लेते हैं, लोग आपको और अच्छे से बता जता हूँ, अब heterozygous पेर आपसे बोल दिया जाए, तो इसमें heterozygous कुन सा है, यही वाला है, यह तो नहीं है ना, इसमें तो dominant, dominant है दोनों, तो इसमें एक heterozygous पेर, इसमें ये भी heterozygous, ये भी heterozygous, इसमें दो heterozygous पेर है, तो वही बात की गई है, कि अगर ये N क्या है, यहां पे heterozygous पेर है, फिनोटाइप आपको निकालने हो, तो 2 की पावर N, जीनोटाइप निकालने हो, 3 की पावर N, टाइप of gamete कितने बनेंगे, 2 में ऐने तो यह पर्मूला आवना लगा देना है अध्यक्तर के सारे लाए यह तैम बहुत हैं वह सापस्ट तुमें भी चलना पड़ेगा मुझे भी चलना पड़ेगा ड़ा है दाई hedge Genotypic Ratio, यह complementary gene का dominant epistasis, वह यह notes आपके पास सारे हैं, यह NCRT smasher के ही notes है, recessive epistasis या फिर supplementary gene का यह है, यह co-dominance and incomplete का, co-dominance का भी होता है, incomplete dominance का भी होता है, next है mutation की बात करने वाले है, mutation की, देखो mutation यहाँ पे दो type की है, एक है point mutation, एक है frame shift, देखो, देखो, अगर single base pair में, मैं सिकल cell anemia, और अगर base pair का deletion या फिर insertion हो जाए, deletion या फिर insertion, deletion यानि minus हो गया, insertion यानि plus हो गया, तो उसको क्या बोलते है, frame shift mutation बोलते है, next हम pedigory analysis की बात करने वाले हैं, यह symbol है, फिर से वही बात है, time की कमी आपके पास भी है, और मेरे पास भी है, जादा से जादा क अब मैं आपको बताता हूँ, कि आपको dominant और recessive इन में से पहचाननी कैसी है, दो trick बताऊंगा, दो trick मैं क्या बताऊंगा, देखो, dominant क्या है, dominant वाली disease क्या होती है, पहले simple सा समझ लेते हैं, dominant वाली disease क्या होती है, कि अगर जहां भी dominant allele आ गया, मतलब बिमारी है, dominant allele अब कह कहां आ सकता है, इस condition में आ सकता है, और क्या है, इस condition में आ सकता है, और recessive की बात करें, तो recessive बिमारी कब होगी, recessive बिमारी कब होगी, कि dominant नहीं होना चाहिए, कुछ ऐसी condition में होगी, अब जाहिर सी बात है, ये वाली condition जादा normal बनेगी, ये बहुत rare बनेगी, ठीक है, अब देखो बिमारीों को पहचानना कैसे है अब देखो simple सी trick बता रहा हूँ आपको हाना simple सी trick देखो अगर parents में बिमारी नहीं है और आगे वो बिमारी दिखाई दे रही है मतलब वो recessive की बात करना चाता है क्या होगा अगर parent में बिमारी है तो आगे वो है दिखाई पड़ेगी बट अगर क्या है dominant वाले में अगर parent ठीक आगए п comments का मतलब है यहाँ पे देखो डोमिनेंट में अगर parent को बिना बिमारी का होना है तो ऐसा होना पड़ेगा और ऐसा एक बार हो गय ये वाला पेरेंट भी ये वाला पेरेंट भी मगर आग देखो मगर अगर नहीं अगर आप इसमें क्रोश कराओगे तो आगे आगे कितना भी क्रोश करा लो आपके पास डोमिनेंट वाला आही नहीं सकता मतलब बीमारी आगे आहीं स तो यही सिम्पल से ट्रिक है इस की इसकी किसकी किसकी падagory analysis की नेक्स्ट हम जेनेटिक ॉइसेस डिसोड़र की बात करने वाले हui हैノीटक रीख और ट ये होते हैं एक मैंडेलियन जेनेटिक ना Mendelian जो disorder है इनमें एक बहुत बड़ी confusion रहती है बहुत बड़ी confusion रहती है तो उसको मैं direct आपके सामने cover कर दूँ देखो जो ये total है जो ये total है Mendelian वाले इसमें से sex linked recessive कौन से है और autosomal linked recessive कौन से है ये एक बहुत बड़ी confusion रहती है बार-बार confusion होता है तो एक ही बार में इस confusion को खतम करो कि color blindness and hemophilia जो है वो sex linked recessive है and sickle cell anemia, phenyl ketonuria, thalassemia कौन से है, autosomal linked recessive है पहली confusion बिल्कुल clear है अब हम आगे जलते हैं अब हम क्या करेंगे अब हम क्या करने वाले हैं जो ये Mendelian disorder है इनको बारी-बारी से याद करने की trick हम करने वाले हैं तो सबसे पहला disorder है color blindness अब इसके लिए अपनी simple trick क्या है बहुत ही आसान trick है देखो जो color होता है तो color को हम Hindi में क्या बोलते हैं color को हम Hindi में बोलते हैं रंग बोलते हैं color को हम Hindi में रंग बोलते हैं अब रंग के R से अपने को क्या याद आएगा red याद आएगा और G से अपने को क्या याद आएगा ग्रीन याद आएगा, मतलब क्या होता है भाई, कलर ब्लाइंडनेस के अंदर, red और green आईज में, जो red और green कलर के लिए कौन होते हैं, उनमें problem होती है, टीक है, बिलकुल clear है, बिलकुल ही clear है, next अपना disorder है hemophilia, next अपना disorder है hemophilia, टीक है, तो अब हम बात कर रहे हैं hemophilia की, टी सबकुर्द गो NHAHA अब हिमो क्य से रिलेटिड होता है हमें पता है यह बलड से 吧 होता यह और अधैंझो फीलिया जो डो दो रोड होते है रोड दो ओता है एक तो लिक एक होता है फिलिक और एक होता है फोबिक एक होता है phobic तो philic का मतलब क्या होता है फिलिक का मतलब होता है प्यार, attraction लायोफिलिक, लायोफोबिक और phobia का मतलब क्या होता है डर आपने सुना हुआ हाइड्रोफिलिक मतलब पानी से प्यार करने वाला अब ब्लड से प्यार कोन करेगा जाहिर सी बात है जिसको क्लोटिंग डिफेक्ट होगा जिसको क्लोटिंग डिफेक्ट होगा जिसको क्लोटिंग डिफेक्ट होगा वही तो ब्लड से प्यार करेगा क्योंकि उसके पास खून बचता ही एक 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 एक्जांपल देख लेते हैं स्को ब्लड से जाहिर सी बात है प्यार होगा ब्लड से प्यार यानि हिमोफिलीय में क्यों होता है ऑग थेशंकल तडstick है लिदेंग्यों धीफेक्ट विल्कुल हिए थिम्पली बाते चलए है नेक्स्ट अपना है सिकल अने ने से होगिया सिकलति लुए सिकललirmia सिक्कल सेल एनीमिया की बात कर रहे हैं इसमें बिसिकली होता क्या है जो अपने को याद रखना है वो क्या है इसमें सबस्टिटूशन होती है किसकी होती है इसमें सबस्टिटूशन होती है गल्यूटैमिक एसिड की होती है और कौन करता है यह सबस्टिटूशन ये substitution करता है VII, Valene बोलो, Valene बोलो, कुछ भी बोलो, ठीक है, और कहाँ पे होती है at sixth position, एट sixth position, किसकी hemo globin की chain पे, सिक्कल Candent endemic में क्या होता है, substitution होती है किसकी glutamic acid की, और ये substitution करता कौन है Valene करता है, Valene बोलो, Valene कहाँ पे करता है sixth position पे, किसके हीमोगलोबिन की चेंड पे अब इसको कैसे याद रखें तो इसके लिए एक सिंपल सी ट्रिक है देखो जी यहाँ पे अपने को जी याद रखना है जी फॉर ग्लूटेमिक एसिड यहाँ पे अपने को वलीन याद रखना है और यहाँ पे अपने को सिक्स्त पोजीशन याद सीटिटाइब Two The उहनौन है? मैनेजर होते हैं जो corazón भी। सब्सक्राइब तो क्या है गत्रो Angie में बहुत सारे लिप्रेती है बहुत सारे चक्रइंध न सबस्टिटूशन विए विरंदर सहवाग ने की और कि इसकिस मारने के एक सीट हुई किस्ने की ह्वें धुरीं ने की कहाँ पर यख़ मि पीडिकिक भले ञOOOO 6 बहुत कर रहे हैं थेलेशीम्या की नेक्स्ट बात कर रहे हैं थेलेशीम्या की देखो इसकी बहुत ही सिंपल ट्रिक है थेलेसीमिया की बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है एक उटोमेटिक उससे बन जाएगा कि हीमोगलोबिन में चेन कम था कम यानि less less कम था कम था अब देखो ट्रिक क्या बनी अपनी ट्रिक कैसे बनी अपनी देखो था से अपने को याद आ जाएगा थेलेसीमिया मतलब यह ट्रिक इसकी है थेलेसीमिया अब थेलेसीमिया में होता क्या है वो अपने को याद रखना इस ट्रिक से तो थेलेसीमिया मे क्या होता है हीमोगलोबिन में चेन कम हीमोगलोबिन में चेन कम मतलब थैलेसीमिया में जो हीमोगलोबिन की चेन होती है उसकी जो production होती है वो कम होती है अब अलफा चेन में अलफा चेन की production अगर कम होगी तो alpha thalassemia हो जाएगा beta chain की production कम होगी तो beta thalassemia हो जाएगा thalassemia में क्या होता है hemoglobin की chain की production कम होती है अब alpha chain की होगी तो alpha thalassemia बीटा chain की होगी तो beta thalassemia बहुत ही आसान है बहुत ही simple है ठीक है अब next आगे बढ़ते हैं इस ठोजory करते हैं पिल्कुल लोजिक से करना इसमें क्या उनली और टा। तो यूसमें किन्व पहलता है किसमें Может यह चैसे स्व में एक enzyme होता है जो यह process करता है बिल्कुल healthy person में क्या होता है phenyl analin जो है वो tyrosin में convert हो जाता है tyrosin में किसी enzyme की help से ठीक है अब हम अगर बोल दें कि किसी को कोई बिमारी हो जाए बिमारी कुण सी phenyl ketone urea हो जाए तो उसमें क्या हो जाता है यह enzyme जो है यह खतम हो जाता है बनता ही नहीं है एक तरीके से इसकी कमी आ जाती है बनता ही नहीं है कुछ भी लगा लो इस enzyme की कमी आ जाती है तो इस enzyme की कमी आने से क्या होगा यह process तो हो नहीं पाएगी टाइरोसिन तो बन नहीं पाएगा, तो क्या बन जाता है, तो क्या बन जाता है, फिनाइल पाइरूविक एसिड बन जाता है, और इसी बिमारी को क्या बोलते हैं, हम फिनाइल लकेटोन यूरिया बोलते हैं, अब देखो, मेंडेलियन डिसोडर्स को याद करने की सारी ट्रिक देख चुके हैं, अब हमें बात करने पड़ेगी chromosomal disorders के बारे में तो इसमें बारी-बारी से बात करेंगे Down syndrome, K-Line-Feltler syndrome, Atterner syndrome देखो, Down syndrome में क्या होता है जो 21st chromosome है, 21st chromosome है उसकी क्या हो जाती है ट्राइसोमी हो जाती है देखो, normally क्या होता है हर chromosome की दो कोपी होती है हर chromosome की दो कोपी होती है बट यहाँ पे 21st जो chromosome है, उसकी ट्राइसोमी मतलब उसकी तीन कोपी हो जाती है तो उसी को बोलते है, Down syndrome ठीक है, K-Line-Feltler में क्या होता है देखो, normally male क्या होता है normally male कैसा होना चाहिए, यह होता है normal male, XY बट K-Line-Feltler में क्या हो जाता है, male कैसा हो जाता है XXY हो जाता है, यह हो जाता है टर्नर सिंड्रोम में बात करें तो normal female जो है, वो कैसी होनी चाहिए XX होनी चाहिए, बट यहाँ पे एक X chromosome क्या है, absent होता है तो यह X0, XO बोलो है जा फिर X0 सही रहेगा यह होता है Ternal Syndrome अब टर्नर और क्यान फेल्टर में होता यह होती है, Ternal Syndrome कि इसमें होता है, female में होता है, बट इसमें female के character थोड़े absent होते है, क्योंकि एक X chromosome इसमें उड़ चुका है उसमें female के secondary sexual करेक्टर अब सेंबों और केलाइन फैल्टर में बात करें तो होगा इसमें होगा तो मेल रांद प्लिकायो मैं धन्यवाद